हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं SSC GD की जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ के बारे में और जो प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ है वो क्या गई थी उसके बारे में भी डिस्कशन है वो करेंगे। और इसके लिए अब की बार Safe Score क्या रहने वाला है, तो इन सभी बातों का डिस्कशन इस वीडियो के अंदर करेंगे। तो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लें ताकि आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड और SSC GD से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन और अपडेट है वो सबसे पहले इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। तो इसलिए इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर ले ताकि आपको इन्फॉर्मेशन हो मिलती रहे। तो आज हम बात करेंगे आपकी जो SSC GD है उस SSC GD के Safe Score के बारे में बात करेंगे कि आपका जो Safe Score क्या रहने वाला है और जो प्रीवियस ईयर जो कट ऑफ गई थी जो वो क्या गई थी और जो जो अब की बार जो वैकेंसी थी और पिछली बार वैकेंसी थी उसमें क्या क्या डिफरेंस है। तो अब की बार कंपटीशन हाई है या कम है, तो इन सभी बातों का डिस्कशन करेंगे। तो सर्वप्रथम बात करें तो जो प्रीवियस ईयर की जो वैकेंसी आई थी वो पैंतालीस हज़ार प्लस वैकेंसी आई थी, ठीक है। प्रीवियस ईयर की जो पैंतालीस हज़ार प्लस वैकेंसी थी और अब की बात बात करें तो छब्बीस हज़ार के प्लस समथिंग वैकेंसी है, ठीक है। छब्बीस हज़ार प्लस अब की बार वैकेंसी है। और पिछली बार जो फॉर्म फिलअप किए गए थे वो यानी चौवन लाख के समथिंग फॉर्म फिलअप किए गए थे, ठीक है। पिछली बार चौवन लाख के समथिंग है वो फॉर्म फिलअप किए गए थे और अब की बार है फोर्टी सेवन लाख यानी सैंतालीस लाख के समथिंग फॉर्म है वो फिलअप है वो किए गए हैं, ठीक है। तो पिछली बार की तुलना में तो अब की बार है वो सेवन लाख फॉर्म है वो कम फिलअप किए गए हैं और पीछे जो फॉर्म फिलअप हुए थे वो वो ज़्यादा हुए थे, लेकिन अब की बार थोड़ा कंपटीशन है वो कम है, ठीक है। और अब की बार वैकेंसी भी कम है पिछली बार की तुलना में। तो अब की बार जो कट ऑफ है उसमें भी आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि पिछली बार वैकेंसी ज़्यादा थी वो फॉर्म ज़्यादा थे, तो अब की बार वैकेंसी कम है तो फॉर्म थोड़े कम है, तो मतलब थोड़ा कट ऑफ के अंदर जो आपका ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। और जबकि अब की बार जो पेपर का लेवल आ रहा है तो वो कैसा आपका मीडियम लेवल है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है इतना लेवल, यानी एक पढ़ने वाला बच्चा आसानी से कर सकता। तो एक अच्छा लेवल आ रहा है, इतना मतलब हार्ड लेवल नहीं आ रहा है, ठीक है। इजी से मॉडरेट लेवल तक है, कभी कुछ शिफ्टों में आपका एकदम इजी पेपर आ रहा है और कुछ में थोड़ा मॉडरेट पेपर आ रहा है, मतलब इतना हार्ड पेपर अब की बार नहीं आ रहा। तो तो आपका जो Safe Score की बात करें तो सर्वप्रथम बात करें अगर हम प्रीवियस ईयर की जो कट ऑफ थी उसके बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं कि यूआर कैटेगरी की जो कट ऑफ थी वो थी आपकी एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन दो, ठीक है। और ओबीसी की देख सकते हैं एक सौ सैंतीस पॉइंट छः चार और ईएसएम की देख सकते हैं इकहत्तर पॉइंट आठ तीन और एसटी की देख सकते हैं एक सौ तेईस पॉइंट जीरो चार और एससी की देख सकते हैं एक सौ सत्ताईस पॉइंट तीन तीन और ईडब्ल्यूएस की देख सकते हैं आप एक सौ छत्तीस पॉइंट सेवन फाइव है, वो कट ऑफ हो गई थी। तो यानी ये कट ऑफ थी वो आपकी फाइनल कट ऑफ थी, यानी जिसमें आपका सिलेक्शन हुआ है, ठीक है। तो ये कट ऑफ आपकी फाइनल कट ऑफ थी जिसमें बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि ये कट ऑफ है वो सभी कैटेगरी की रही थी, ठीक है। फिर बात करें अगर मतलब फिजिकल की कट ऑफ है इनसे पंद्रह से पंद्रह के समथिंग नंबर है वो पीछे कम रही थी, तो वही बात है कि नॉर्मलाइजेशन नंबर है वो बढ़ते हैं, ठीक है। तो आपने मतलब ज़्यादा रॉन्ग नहीं किए तो आपके नंबर बढ़ने के चांस ज़्यादा रहते हैं और एक्यूरेसी पे डिपेंड रहता है, ठीक है। तो फिर बात करें अगर नेक्स्ट फीमेल की, तो फीमेल की आप देख सकते हैं कि यूआर की एक सौ बत्तीस पॉइंट सेवन ज़ीरो और ओबीसी की एक सौ तीस पॉइंट सात आठ और एसटी की एक सौ बारह पॉइंट एक तीन और एससी की एक सौ पंद्रह पॉइंट दो पाँच और ईडब्ल्यूएस की एक सौ अट्ठाईस पॉइंट चार एक कट ऑफ है वो आपकी जो फीमेल थी उनकी रही है, ठीक है। तो फीमेल की कट ऑफ है ये रही है, तो इसमें आप देख सकते हैं। तो फिर बात करें अगर आपका जो यानी जैसे आपका एग्ज़ाम हुआ ये, और यदि आपकी शिफ्ट शिफ्ट थोड़ी हार्ड थी और आपने रॉन्ग ज़्यादा नहीं किए, मतलब आपने जितने भी क्वेश्चन किए ऑलमोस्ट वो सही थे, ठीक है। तो आपके जो यानी आपका जब नॉर्मलाइजेशन होगा तब आपके बढ़ने के चांस सबसे ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। मतलब और आपने यदि एक्यूरेसी भी ज़्यादा है आपकी और आपने रॉन्ग क्वेश्चन ज़्यादा नहीं किए और आपकी शिफ्ट हार्ड थी तो आपकी जो नंबर नॉर्मलाइजेशन के अंदर बढ़ने के चांस सबसे ज़्यादा रहते हैं। तो वही है नॉर्मलाइजेशन जिसमें बच्चों के मतलब जो जो जितने आते हैं उतने ही क्वेश्चन करने चाहिए ताकि नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ने के चांस रहते हैं। यदि आपने ज़्यादा रॉन्ग कर दिए तो वो नंबर बढ़ने के चांस है वो कम हो जाते हैं। फिर बात करें अगर अब की बार कट ऑफ क्या जा सकती है और क्या सेफ स्कोर रहेगा, तो फाइनल जो कट ऑफ जाएगी उसके बारे में बात करेंगे कि आपकी इतनी कट ऑफ है फाइनल जा सकती है। तो इसमें आप देख सकते हैं आपकी जो कट ऑफ है वो यूआर कैटेगरी की तो एक सौ सैंतीस से एक सौ चौवालीस तक सेफ रहने वाली है, यानी आपका यदि नॉर्मलाइजेशन होने के बाद इतना स्कोर यदि बन रहा है तो आप सेफ जोन के अंदर हैं और आप फाइनल मेरिट तक आसानी से आ जाएंगे। फिर बात करें अगर ओबीसी की तो एक सौ पैंतीस पॉइंट एक सौ पैंतीस से एक सौ तिरालीस तक आपका सेफ रहने वाला है, ठीक है। यदि आप 135 प्लस भी जा रहे हैं तब भी आप सेफ हैं, मतलब इतनी ही आपकी कट ऑफ आपके बार रहने वाली है। जो पीछे कट ऑफ रही थी उसी के समथिंग आपकी बार आपकी कट ऑफ है वो रहने वाली है। तो आप देख सकते हैं। फिर ईएसएम की बात करें नब्बे से एक सौ दो और एसटी की एक सौ पंद्रह से एक सौ सत्ताईस की समथिंग, मतलब इसी के बीच आपकी जो कट ऑफ है वो रहने वाली है, है ना। तो पीछे जो कट ऑफ थी रही थी उसी की उसी के समथिंग रहेगी। तो आप और बात करें अगर एससी की तो एक सौ इक्कीस से लेकर एक सौ चौंतीस और ई डब्ल्यू एस की एक सौ तैंतीस से एक सौ बयालीस, इसी के बीच है वो आपकी कट ऑफ है वो रहने वाली है। यदि आपका नंबर इसके बीच बन रहा है, मतलब जैसे आपका ई डब्ल्यू एस का एक सौ तैंतीस से प्लस बन रहा है तो आप सेफ जोन के अंदर है, मतलब आपका सिलेक्शन चांस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो आप कितने नंबर बन रहे हैं तो नॉर्मलाइजेशन के बाद, ठीक है। तो ये फाइनल कट ऑफ के बारे में बता रहे हैं, फाइनल जो फाइनल कट ऑफ जाएगी उसके बारे में, फिजिकल की कट ऑफ नहीं है। फिजिकल तो इसमें से आपको पंद्रह दस से पंद्रह नंबर आपको कमी देखने को मिलेगी इससे, यानी जिस जिसमें बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको पंद्रह से नंबर फिजिकल है वो कमी देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। तो फिर वो फाइनल मेरिट है वो बढ़ती है, पंद्रह नंबर के समथिंग आपकी बढ़ती है, ठीक है। तो ये फाइनल कट ऑफ हो गई आपकी, ठीक है। तो आपका जो आपका पेपर पर डिपेंड करता है कि आपके नॉर्मलाइजेशन में कितने नंबर बढ़ेंगे और आपकी जो सभी कैटेगरी की कट ऑफ है वो यही जाने वाली है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब की इन्फॉर्मेशन और अपडेट हो सबसे पहले इसी चैनल पर देखने को मिलती है। थैंक यू एंड जय हिंद।